दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है drill angles. तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं Amardeep Chourasiya और आपका स्वागत करता हूं आपकी अपनी YouTube family ITI mechanical Guru में। तो चलिए चित्र की सहायता से सबसे पहला हमारा एंगल देख लेते हैं। ये है point cutting angle. तो ये ड्रिल में पाया जाता है। जब ये प्रायः यह ड्रिलों में 118 डिग्री होता है। यह जो अक्ष के बिल्कुल ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर नीचे की तरफ होता है। इसमें यह दोनों जो लिप होते हैं इसके कटिंग लिप, उनके बीच में यह कोण होता है और यह हार्ड धातुओं के लिए अधिक रखा जाता है और जो सॉफ्ट धातुएं सॉफ्ट धातुएं होती हैं उनके लिए कम रखा जाता है। हार्ड धातुओं के लिए अधिक इसलिए रखा जाता है क्योंकि जब हम हार्ड धातुओं की कटिंग करते हैं तो उसमें जो ये कोण होता है तो अधिक इसलिए रखना पड़ता है ताकि इसके जो कटिंग लिप्स होते हैं वो कमज़ोर ना पड़ें और डल ना हो जाएं, इसलिए और ड्रिल को हमें बार बार ग्राइंड ना करना पड़े, इसलिए इसे कठोर धातुओं के लिए अधिक रखना पड़ता है और सॉफ्ट धातुएं जल्दी कट जाती हैं तो उनके लिए हम इसे कम रखते हैं। और point cutting angle को हम पदार्थ के अनुसार अर्थात हार्ड पदार्थ के लिए अधिक और जो सॉफ्ट पदार्थ होता है उसके लिए कम रखते हैं और पदार्थ के अनुसार ही हम इसे घट घटा बढ़ा सकते हैं। अब बात करते हैं हम सेकंड एंगल की, जो है helix angle. तो ये इंडियन स्टैंडर्ड अर्थात आईएस के अनुसार ये तीन प्रकार के होते हैं, एच, एन और एस। एच मतलब हार्ड, एन मतलब नॉर्मल और एस मतलब सॉफ्ट। अर्थात एच प्रकार में जो हमारी ठोस धातुएं एवं तन्य धातुएं होती हैं उनके लिए एच प्रकार के helix angle का प्रयोग होता है और जो एन प्रकार का helix angle होता है वह सामान्य और निम्न कार्बन इस्पात के लिए होता है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। और जो एस प्रकार का हमारा helix angle होता है वह मुलायम एवं चीमड़ पदार्थों के लिए, जैसे आप जो फर्स्ट चित्र में देख रहे हैं 10 से 13 डिग्री, ये है एच प्रकार का helix angle. और जो आप सेकंड देख रहे हैं ये है एन प्रकार का helix angle जो है 18 से 30 डिग्री। और जो आप थर्ड में देख रहे हैं ये है एस प्रकार का helix angle जो है 35 से 40 डिग्री। अब हम बात करते हैं थर्ड एंगल के बारे में, जो कि है rake angle. जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं यह सामान्यतः 35 डिग्री रखा जाता है। ये जो अक्ष होता है यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं ड्रिल का जो अक्ष, और यहाँ पर इसके ये बीच है जो इसके फ्लूट रहते हैं उसके बीच का ये कोण होता है, इसको rake angle कहते हैं। यह सामान्यतः 35 डिग्री रखा जाता है।
अब बात करते हैं हम चौथे एंगल के बारे में, जिसे हम कहते हैं clearance angle, हिंदी में इसे अवकाश कोण भी कहते हैं। यह भी सामान्यतः 8 से 12 डिग्री रखा जाता है। और यह clearance angle बनाया क्यों जाता है? जब हम दोस्तों ड्रिल करते हैं तो उसमें हमें ड्रिल करते समय अधिक घर्षण उत्पन्न होता है, तो उसको क्लियरेंस देने के लिए ही इसे clearance angle को बनाया जाता है, ताकि ड्रिल जब जब हम ड्रिल से ड्रिलिंग करें तो उसमें वो फंसे ना चिप्स और उसमें क्लियरेंस मिलती रहे और ड्रिल अधिक गर्म ना हो, इसलिए इस clearance angle को दिया जाता है। और इससे क्या होता है कि जब हम ड्रिल करते हैं तो यह आसानी से पदार्थ में या धातुओं में चला जाता है और इसकी जो कर्तन धार होती है वह भी इससे बनी रहती है। यदि यह क्लियरेंस कोण कम होता है तो जो हम ड्रिलिंग करते हैं वह हम करना संभव नहीं होता है, और यदि यह अधिक होता है तो इससे हमें कटिंग एज प्राप्त होती है। तो चलिए अब हम बात करते हैं अगले कोण के बारे में, जो कि है हमारा web angle. Web angle क्या होता है, इसे हम चित्र की सहायता से देख देख रहे हैं। जैसा कि आप चित्र में कि ये जो अक्ष होता है, या आप ये लंबवत लाइन देख रहे हैं अक्ष की, और ये जो इसकी ये चीजल एज लिखा है, चीजल एज के और लंबवत अक्ष जो इसका होता है उसके बीच का ये कोण होता है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं 55 डिग्री। तो यह जो कटिंग लिप्स होते हैं और चीजल एज होते हैं, इन दोनों के बीच का ये कोण होता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं ड्रिल के विभिन्न एंगलों के बारे में, और ये टेबल इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रत्येक एग्जाम में एक न एक क्वेश्चन ड्रिल के इन एंगलों से पूछा जाता है। तो आइए हम इस टेबल को समझ लेते हैं। सबसे पहले मटेरियल दिया गया है जो हमें ब्रिटल और हार्ड मटेरियल के लिए किस प्रकार के एंगल होते हैं। तो ब्रिटल और हार्ड मटेरियल के लिए जो helix angle होता है हमारा, वो 22 से 33 डिग्री तक होता है। और जो हमारा point angle की बात करें यदि हम, तो यह 80 डिग्री होता है। लिप लिप रिलीफ एंगल की बात करें तो 6 से 8 डिग्री ब्रिटल एवं हार्ड धातुओं के लिए रखा जाता है। अब बात करते हैं स्टील एवं कास्ट आयरन के बारे में, तो इसका जो helix angle होता है 22 से 23 डिग्री रखा जाता है। point angle की बात करें तो नॉर्मली 118 डिग्री जो होता है वही रखा जाता है। Lip clearance lip relief angle की बात करें यदि तो 6 से 8 डिग्री रखा जाता है। बात करते हैं सॉफ्ट मटेरियल की, तो सॉफ्ट मटेरियल में helix angle होता है जो 22 से 23 डिग्री रखा जाता है। point angle की बात करें यदि तो 140 डिग्री रखा जाता है, और लिप रिलीफ एंगल की बात करें यदि तो 6 से 8 डिग्री रखा जाता है। तो दोस्तों इस ये टेबल आपको याद कर लेने हैं, इससे हर एग्जाम में एक क्वेश्चन अवश्य बनता है।
जैसा कि आप देख रहे हैं इनमें helix angle और रिफ लिप रिलीफ एंगल जो है वो लगभग एक से ही है। जैसे helix angle 22 से 23 डिग्री सब में समान है और लिप रिलीफ एंगल जो है वह वह भी समान है। तो इसमें केवल बदलता क्या है, point angle, जैसा कि 80 डिग्री, 118 डिग्री और 140 डिग्री, यही बदलते हैं। यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और यदि अभी तक आपने हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन नहीं किया है तो ITI mechanical guru search करके आप फेसबुक ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में यदि आपको कोई भी डाउट है या कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपका जो कमेंट है उसका निराकरण किया जाएगा और आशा करते हैं कि हम आपके जो भी क्वेश्चन है और डाउट क्लियर करने में हम आपकी सहायता करने में सहयोग प्रदान करेंगे।